सो हेलो गाइस कैसे वासा करता व्यार सब लोग ठीक होंगे गाइस वागत आपका माइनक्राप्ट के एक और न्यूए एपिसूड में तो गाइस आज के इस वीडियो में जैसे कि आप लोगों ने देख लिया कि आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ माइनक्राप्ट कुछ ज प्रेडी बना के रखा है आपको चैनल पे चैनल पे जाके आप लोग उसको चेक कर सकते हो और अगर आप लोगों को ज्यादा महिनत नहीं करने तो उसकी लिंक में दिये दूंगा तो आप आप जाके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगी उससे आप टच की हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना चैनल पे वीडियो अगर अच्छ लगे तो वीडियो को एक लाइक जरू कर देना तो चले वीडियो को सुरू करते चले जाते हम अपने सेटिंग्स में तो चले जाते वीडियो में काफी सार ऑप्शन मिल जाते हैं जिसमें कई लोगों को नहीं पता कि इसका उसन का यूज क्या है तो आज हम इस सारी के रिपा सारी बात करेंगी तो सबसे पहला होता है हमारा brightness तो brightness को आप कम ज्यादा रख को मुझे साइस से कुछ समझाने कि आप को जरुवत नहीं पड़ेगी तो सबसे पहले होता है brightness जिससे आप अपनी गेम का brightness ज्यादा या कम कर सकते हैं उसके बाद होता है हमारा first person, third person back, third person front तो इसको हमारा कैसे यूज़ करते हैं तो चलिए सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं third person back, बीचवाल option पर क्लिक किया, वापीस ब्याक हो गए, चले गए, उसमें क्या होता है कि आप लोग यह देशे कि देख रहे हो, हमारा character हमें पीछे से दिखाए देता है तो यह काफी अच्छा है गाइस, आपको यह यूज़ करना चाहिए, अगर आप लोग नहीं है तो उसके बाद वापीस से चले जाते हो और third person front अगर इसको हम लोग यूज़ करते हैं, चले वापीस से चले जाते हैं, अगर third person इसको अगर स्वारी third person बेक ही कर दिया है, मैंने वापीस हमें third person front करना है, यह रा, front, हो गया, third person front, अब यहाँ से बापीस चले जाते हैं, और यह देखो, इसमें क्या होता है, कि हम लोग आगे से हमारे character को देख सकते हैं, तो guys, इसकी मिसला दूँगा, क्या यह यूज़ ना कर यह, क्या यह यूज़ है, इसमें आप लोग जैसे कि देख बनाया है, कैसा है, तो आप लोग इस तरह से आपको screenshot ले सकते हैं, तो काफी अच्छा feature से आप लोगों के यह मिल जाता है, तो अगर आपको खिलते समागर इसको use करना है, तो मैं तो यह मनाई करूंगा, क्योंकि कोई आपको काम आने वाला नहीं है, आपको अगर काम आ सक है, तो वो है, हमारा first person और third person भी है, तो यह दो आपको use आ सकते हैं, तो मैं तो अभी रखता हूँ, first person है, उसके बाद होता है, hide hand, तो इससे क्या होता है, कि चले, हमारी हाथ में अभी अभी यहाँ पर तलवार है, आप लोगों को दिखाए दे रही है, तो यह तलवार जो करेगे, लेकिन हमें कुछ हमारे hand नहीं देखेंगे, काभी सारा यह changes हो जाता है, उसके बाद होता है, हमारा next setting, वीडियो में चले जाते है, hide paper doll, जो कि अभी यूज नहीं करेगा, जब आप multiply करोगे, तो आपको hide paper doll का option मिल जाएगा, इसको अगर one कर देगे, तो इधर right side में, right side में आपको एक paper doll दिखाए देगा, जिससे कि आपको अपने character को देख सकते हैं, तो यह अगर आप minecraft को मुल्टिप्ले में खिलेंगे, तो आपको वो नजर आ जाएगी, अगर आप लोगों को नहीं पता, मुल्टिप्ले में कैसे करते हैं Android में, तो उसका वीडिय और हमारा controller हो जाता है, वो हो जाता है, हाइड, पूरी का पूरी तर कैसे का आप लोग दिख रहें, वर्क करेगा, सब कुछ वर्क कर गया, लेकिन सिर्फ invisible हो जाएगा, हाइड हो जाएगा, आप लोग समसकते हैं, तो यह काफी अच्छा लागा मुझे, जिससे कि हम लोग अगर कंप्यूटर में खेल रहे है, ऐसा कुछ feeling आ रही है, काफी अच्छा लग रहा है, वीडियो बनाने में या फिर screenshot लेने हमें ये काम आ सकता है, चली जाते हैं वापस से अपनी settings में, तो यह थोड़ा सा problem हो सकता है, कि हमारा settings का option का है, वो देखने में मिल गया, आप लोग अगर इसको अगर on करते हैं, तो हमारा screen animation इस तरह का work करेगा, जिसे कि आप लोगे बादल वगेरा सब कुछ देख रहे हैं, तो यह तो मैंने अपी graphics change करके रखाए, आप इसको जावा edition में खेलेंगे, तो वो पी यहाँ पे आपको work करता हो मिल जाएगे, जिसम का वीडियो पी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, उसकी link भी में description डाल दूँगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगे, आपको सारे के सारे वीडियो हमारी चैनल पे मिल जाएगे, आपको हमारे चैनल को subscribe करके रखे, मैं और भी ज्यादा इसके related videos लाने वाला हूँ, तो आपको अच्छे से अच्छे तरह से minecraft केलने में helpful helpful रहेगा, तो इसके बाद होता है, hud capacity, हमने देखा हाइड, hud मतलब की हमारा यह जो होता है, क्या होता है कि controller हाइड हो जाते है, मतलब कि हमें control दिखाने देता, और opacity होता है, मतलब कि यह कितनी fast work करेगा, वो होता है, जि यह हमारा character कितना fast चल रहा है, तो यह वगेरा सब कुछ हो जाता है, अगर हम उसको off कर देते, maximum capacity पे कर देते, तो यह slow हो जाएगा, आप लोग को को यह लगता है, कि मेरा character बहुत ही slow है, तो आप उसमें, साइड यह setting करना होगा, आप लोग जाके वो setting कर सकते, तो काफी अ लगता हूँ, तो इसके लिए मुझे एक में बारी सो रही है बाहर, तो मैं पहले बारी स्कॉप कर देता हूँ, क्लियर वेधर, वेधर क्लियर चीए, वीडियो बनाना है, तो गाइस, अगर आप लोगो कोई वीडियो अच्छा लग रहा है, तो वीडियो को एक लाइक चर रोग दिया, तो चलिए, अब हम लोग वीडियो को सुरू करते हैं, तो यहाँ पर आ गए हम माइनक्राफ्ट के सेटिंग्स में वापस वर वीडियो पर, तो यहाँ पर हम लोग आये थे, एप हो भी, तो इसको हम जैसे, आप लोग साथ देख भी रहे होंगे, कि पीछे क् इसको रखते हैं, फिप्टी बराबर, आप लोग देख लिए फिप्टी और ब्यक कर देते हैं, तो यह हमारे जो चन्ने के लिए सीड़ी हमारी है, यहाँ पर रखी हुए, अब आप लोग देखना, यहाँ से मैं हीला भी नहीं हूँ, और यह आ गए वीडियो में, और इस हम लोग दूर चले चाते हैं, यह थोड़ा से ऐसा हो जाता है, जैसे कि आप लोग वह घर देख लो, वह अभी नजदिक आ जाएगा, मैं अभी इसको मैक्सिमम में कर देता हूं, तो वीडियो और आ गया हम वहाँ पर, हमारा पहले था, फिप्टी एट रखते चलो, यह द बाद होता है, तो यह तो मुझे पता नहीं क्या हमें, क्योंकि हमें यहाँ पर आउटो से का आइकोन दिखा ही नहीं देता, तो फिर यह किस लिए दिया गाए, तो आप लोग इसको छोड़ दीजे, क्योंकि यह कोई काम का नहीं है, उसके बाद आता है, आउटलाइन सिले तो आउटलाइन को अभी में कर देता, वो आप मुझे अभी इसकी कोई ज़रुवत नहीं है, अगर आप लोगों कोई इसकी ज़रुवत है, आप लोग इसको वान रख सकते हैं, इन गेम प्लेयर नेम, तो यह आपको मल्टि प्लेय जब आप खिलोगे, तो उसमें आपको वर्क करता हूँ मिल जाएगा, जिसमें क्या होता है, कि आपके जो प्लेयर होता है, सामने प्लेयर तो उसका नाम आपको लिखा हुआ, आना चाहिए, या क्या होता है, कि उसका हमें पहिचानने में, अगर आप दो लोगों को पता होगा, कि यह तो मेरा वाला यही प्लेयर पर अगर आप लोग 3-4 लोग खिलतो हो तो आपको इसको रखना पड़ेगा जिससे आप लोग पता चल लगे सके कि मेरे साथ कौन-कौन खिल रहा है तो गैस यह इन गेम प्लेयर मतलब का होता है कि आपके साथ जो को मल्टी प्लेय खिल रहा है तो उस बंदे का नाम आपको दीखाए देखा तो वह काफी अच्छा है उसके बाद सारे सारे व्यू वोग इंगे सब होता है यह सब हमें मल्टि प्लेय में मिल जाता है एक डेंडर कलोथ इसके अलावा वह नीचे होता है व्यूटी स्किन को अगर आम करते तो उसके उपर एंडर कलोथ होता है वह आप को हो चाहिए तो अगर आम इसको एप कर तो बाधल थे और जो आरी मोसा देखा तो यहां पर बादल यहां पर गैप बाधल aja THvo eigentlich जश्य हो गये अपलोग देख रहा है तो अब इसको फरक पड़ता है कि अगर आप लोग को बादल रखना या नहीं रखना है या फिर कुछ ग्राफिक्स में चैन्जिस हो जाता है आप लोग समझ सकते गाइस तो इसमें कुछ यह हमें सिस्टम वगेरा मिल जाता है उसके बाद हाता है हमारा स्मूथ लाइटिंग तो यह स्मूथ लाइटिंग आपको जावा एडिशन में जो की थोड़ा स्मूथ आप आपके जो ब्याग्राउन ब्याग्राउन स्वरी आपका जो ग्राफिक्स होता है उसको थोड़ा सा स्मूथ कर देता है जैसे के देखो यहाप यह पहाड है अगर आप लोग जैसे के पहाड को देख रहा है यह कितना दिखा रहा है क्यासा दिख रहा है आप लोग पहले देखिए इसको मैं अब कर देता हुआ चले चले हम लोग चले रहे वीडियो में तो कर देते हैं आप स्मूथ लाइटिंग कर दिया इसको अब देखना आप यह देखो कितना अच्छा पहाड हमें दिखाई दे रहा है इससे पहले कैसा दिख रहा है तो अब दिखिए कितना अच्छा दिख रहा है तो गाइस यह फरक होता है इसमें स्मूथ लाइटिंग तो आप लोग सही से के समझ सकते हो अगर हम इसको वान करते हैं थोड़ा हमारे ग्राफिक्स में चेंजिस हो जाएंगा यह उतना जदा आपको दिखाए नहीं देगा लेकिन थोड़ा से चेंजिस हो जाएगा आप लोग जैसे के अभी देखो यह सा कुछ दिखाए दे रहा ह यहाँ पर कुछ इस तरह का लेकिन अब थोड़ा साम लोग इसको चेंजिकर करते हैं साइद आप लोगों को इसमें फर्क मैसूस होगा मुझे तो ऐसे नहीं लग रहा है चलिए रहा और होगा यह रहा हमारा फ्रेंट्सी ग्राफिक्स तो भाई इसको अपहले वान था असी वज़े से मुझे साइद इसमें कुछ प्रॉब्लम आ सकती है लेकिन आप अगर अपने पूराने ग्राफिक्स में खेल रहे हो जैसे कि जो हमारे माइनक्राफ्ट गेम के साथ आता है तो उसमें आपको कोई दिक्खत नहीं होगी तो काभी अच्छा है गाइस वह आप अभी इस तरह का यासा दिख रहा है कि नी दूरी पर वह आप लोग देख लीजिए उसके बाद चले जादे वापीस हम सेटिंग में वीडियो में आये और भाई यह रहा है इसको कर दिया ओन यह एफ हो भी कैन बी तो यह का मुझे साइद से लग रहा है यह इसके क्या है कि अब लोगों किए दिखा यहाँ देखो यह नीचे आपको दिखार दिये रहा है यहाँ पर साइद मुझे ऐसा लग रहा है कि सेडों के लिए है अब हो भी सको कर दिया देखो सेट चले का एक मिट बारी सो गया है इसे थोड़ी से प्रॉब्लम हो सकती आप लोगों स्व किजिए चलो वापीस से हो गया तो इसका यूज तो गाइस अभी भी मैंने क्रिया लेकिन चलिए फिर से ट्राइब करते यह बारीस ने हमारा सब हम इसको ओन करते हैं वीडियो में गए इसको कर देते हैं हम लोग आप तो यह नस्दिक आ गया उतना ज्यादा नस्दिक नहीं आएगा लेकिन थोड़ा सापको फरक अगर आप लोग खेलते हैं तो आपको वीडियो में समधनी आएगा एक बार आप लोग इसको यूज करके काफी अच्छा लगेगा आप लोग यूज करने में अच्छा लगेगा उसके बाद हमारा लास्ट में हम लोग पहिच के यह क्लासिक में होता है तो हम लोग पॉकिट एडिशन अपी रखते देखें यह काफी अच्छा है यह आपको काफी ज्यादा है फूल होने वाला है यह आपको काफी यूज होने वाला है चले लोग इसको यूज करके दिखाते हैं तो यह देखो यहां पर हमारी जो आइटम एनिवन इनिवेंट्री होता है इन्वेंट्री हमारी इसमें आप लोग जैसे कि लग रहा है अगर आप लोग इसमें खेलते तो आपको थोड़ा सा लगेगा लेकिन अगर आप लोग इसमें चैन्ट कर देते वह फोटेट एडिशन में चले सेटिंग में ये काफी अच्छा सेटिंग की यहां को यूज करना ही चलिए चलो यहां गए हम से तो यहां पर कर देते हैं पॉकेट को कर देते क्लासिक क्लासिक करने के बाद पीस से चली जाए बैक तो यह अभी आप लोग देखना तो कितना क्लासिक और अच्छा लग रहा है कंप्यूटर जैसा होगा सब कुछ छोटा-चोटा होगा एक फ्रेम में करना पड़ता है बारी-बारी लेकिन यह काफी अच्छा है यह आपको अच्छा लगेगा तो यह आई होप कि आप लोगों यह लास्ट वाली सेटिंग काफी अच्छी लगेगी उसके बाद होता है हमारा नेक्स्ट वीडियो बरबर आगा हम अपना लास्ट में तो उसके बाद जी यू आइस केल मोडी फैल तो इससे क्या होता है यह लोगों हमने इसको डाउन किया हमारे जो फ्रंट थे जो हमारे सेटिंग्स के फ्रंट वो छोटे हो गए बढ़े करते इसको लोबड़े हो गए तो इसका यह यूज़ से उसके बाद लास्ट होता है रेंडर ड इस्ट्रेशन को ओन करते हैं यह रहा हमारा घर चलिए आप लोग गर देखते रहे ना उसके बाद हम लोग करते हैं इसको फूल अगर हम इसको कम कर देते तो कैसा दिखता है तो भाई कर दिया कम यह देखो पहार कहा गया मतलब कि इसमें यह होता है अगर हमें दूर की कोई चीज देखनी हो तो वह में इन्वीजिबल हो जाती मतलब कि हम जब तक उस चीज के नजदिक नहीं जाएंगे तब तक यह हमें दिखा नहीं जाती यहां पर मेरा जो प्लस का आइकोन आ रहा है वहां पर आप लोगों को एक होम दिख रहा है घर लेकिन अगर हम उसको फूल कर देते हैं यह लो चलो इसको फूल कर दिया और अब यह देखो किसना क्लियर दीख रहा है तो गाईस इसमें यह होता है तो वीडियो गाईस काफी लंबा हो गया है तो अब हमने साइव वीडियो को यहां पर कर देना चाहिए एंड आइए और यार पसंद आया हूँ तो एक लाइक जरू कर देना चैनल पे नहीं होता है चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिशन बेल को व्यान कर दीजिए क्योंकि हम आपके लिए ऐसे गेम के इंट्रस्टिंग वीडियो जरू लाते रहते हैं तो गाईस काफी ज्यादा लंब झाल